नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आज के इस नए वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। देखिए, कल मैंने आपको घन घनाभ तथा बेलन चैप्टर पढ़ाया था और उसका पार्ट वन मैंने पढ़ा दिया। अगर आपने नहीं देखा तो जाकर के देख लीजिएगा। आज आपका ये पार्ट टू है और पार्ट टू में आज जो भी आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो कराए जाएँगे, जो कि बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, आपके एग्जाम में पूछे ज़रूर जाएँगे। तो वीडियो को पूरा अवश्य देखिएगा और अगर वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक कर दीजिए, अपने सभी दोस्तों के पास में वीडियो को शेयर भी कर दीजिए, जिससे आपके सभी दोस्त भी वीडियो को ज्वाइन कर सकें। देखिए, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है लेक्चर, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। देखिए, जो आपका होमवर्क का कल क्वेश्चन दिया गया था आपके सामने है, कितने बच्चों ने इसे जो है लगाया था उनका आज ये आंसर भी अपना मैच करा लीजिए कि आपने जो क्वेश्चन सॉल्व किया क्या वो आंसर आपने सही लगाया, क्वेश्चन आपने सही सॉल्व किया। देखिए, एक घर एक बक्से की लंबाई 10 मीटर, चौड़ाई 6 मीटर, ऊंचाई 4 मीटर। अब देखिए, इसमें लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई तीन चीज़ दिए हुए हैं, तो ये आपका क्या हो जाएगा, एक बक्सा है तो बक्सा ये कैसा हुआ आपका घनाभ हो गया। क्या हो गया, ये बक्सा आपका है अगर, तो ये क्या हो गया आपका घनाभ हो गया, क्योंकि इसमें तीनों चीज़ें दी गई हैं, लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई। अब देखिए, कह रहा है कि बक्से में पंद्रह घन मीटर आयतन वाले कितने घन रखे जा सकते हैं, तो यही हमें ज्ञात करना है। अब इसका मतलब क्या हो, ये बक्सा है और पंद्रह पंद्रह मीटर घन की घन मीटर के जो ये छोटे छोटे घन हैं, ये हम कितने रख कितने रख सकते हैं इसमें, वही हमें ज्ञात करना है। तो चलिए देखते हैं कितने घन हम रख सकते हैं। सबसे पहले हम इस बक्से का आयतन ज्ञात कर लेंगे। जब हम इस बक्से का आयतन ज्ञात कर लेंगे तो हम इसको भाग कर देंगे इसके आयतन से, तो हमारा टोटल संख्या जो निकल के आ जाएगा वही हमारा आंसर हो जाएगा। तो सबसे पहले हमें घन का जो घनाभ का बक्से का जो आयतन है ज्ञात करने के लिए हमें क्या पता होना चाहिए, घनाभ का आयतन क्या होना चाहिए, घनाभ का आयतन पता होना चाहिए। अब घनाभ का आयतन आपको पता होगा क्या होता है, एल इंटू बी और इंटू में एच होता है, एल बी एच। अब एल बी एच में एल बी और एच तीनों चीज़ दिए हुए हैं, तो आयतन हो जाएगा वी इज इक्वल टू क्या हो जाएगा आपका आयतन v is equal to हो जाएगा एल की वैल्यू दस गुणे छः मीटर हो जाएगा और गुणे चार हो जाएगा, मतलब टोटल आपका क्या हो जाएगा दो सौ चालीस। और मीटर क्यूब इसे आप लिख सकते हैं क्योंकि आयतन है तो मीटर क्यूब में आ जाएगा। अब जब दो दो सौ चालीस मीटर क्यूब आपका आयतन आ गया है, अब इसमें पंद्रह पंद्रह मीटर क्यूब के चीज़ें रखनी है। देखिए, अगर हमारा दो सौ चालीस है, दो सौ चालीस है, अब दो सौ चालीस में हमें पंद्रह पंद्रह घन मीटर वाले आयतन के रखने हैं घन, तो हम इसको पंद्रह से भाग कर देंगे। तो जब पंद्रह से भाग करेंगे तो हमारा जो भी आंसर आएगा वही करेक्ट हो जाएगा। तो जब हम यहाँ से पंद्रह से भाग करते हैं दोस्तों तो क्या आएगा आपका आंसर, देखिएगा। सबसे पहले तो आपको हम एक सीरियल वाइज आपको समझा देते हैं कि आपका क्वेश्चन कैसे सॉल्व हुआ। देखिए, पहले लंबाई दी गई थी, चौड़ाई दी गई थी, ऊंचाई दी गई थी, मैंने लंबाई चौड़ाई ऊंचाई नोट कर लिया। बक्से का यहाँ पे क्षेत्रफल नहीं होगा, ये आपका आयतन होगा वी. तो बक्से का आयतन आपका लंबाई गुणे चौड़ाई गुणे ऊंचाई हो जाएगा और टोटल जो आपका आएगा 240 घन मीटर हो जाएगा। घन मीटर का मतलब क्या हुआ आपका? मीटर क्यूब। इसे मीटर क्यूब भी लिख सकते हैं या फिर घन मीटर लिख सकते हैं। अब हमें कुल घनों की संख्या ज्ञात करनी है, तो अब हम बक, बक्से का जो आयतन है, बक्से के आयतन को घन के आयतन से भाग कर देंगे। तो बक्से का आयतन आपका 240 था और घन का आयतन 15 था, तो 240 भागे 15 करेंगे तो हमारा क्या आ जाएगा, 16 आ जाएगा। मतलब 16 घन हम रख सकते हैं उस बक्से में। कितने रख सकते हैं? 16 घन हम उस बक्से में रख सकते हैं और यही हमारा राइट आंसर हो जाएगा। तो क्वेश्चन का हमारा राइट आंसर आ रहा है 16 घन। 16 घन कितने संख्या आ गई हमारे पास? 16। तो जितने भी बच्चों का, जितने भी स्टूडेंट्स का, हमारे प्यारे दोस्तों का आंसर 16 आया था, उनका एकदम से करेक्ट था और यही आपका आंसर हो जाएगा इस होमवर्क के प्रश्न का। तो उम्मीद करते हैं आपको समझ में आ गया होगा। इसमें आपको एक चीज़ पता होना बहुत ही ज़रूरी था, जो कि था घनाभ का आयतन। मतलब बक्सा जो दिया गया था, बक्सा एक घनाभ था और इसी घनाभ का हमें आयतन ज्ञात करके फिर हमें भाग कर देना था छोटे-छोटे घनों के आयतन से। तो चलिए ये आपका क्वेश्चन सॉल्व हो चुका है। अब हम बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। जो अगला आपका प्रश्न है आपकी स्क्रीन पे है, देखिएगा बहुत ही आसान सा है, लेकिन थोड़ा सा आपको समझ के लगाना होगा। किसी बेलन का वक्र पृष्ठ दिया है 1000 वर्ग सेंटीमीटर, उसके आधार का व्यास 20 सेंटीमीटर है, बेलन का आयतन क्या होगा हमें ज्ञात करना है। अब यहाँ पे आपको जब बेलन का आयतन ज्ञात करना है तो आपको बेलन का आयतन का फार्मूला पता होना चाहिए। फिर यहाँ पे दिया है बेलन का वक्र पृष्ठ, तो बेलन के वक्र पृष्ठ का भी फार्मूला पता होना चाहिए। तो अगर आपको फार्मूला पता है तो आपका क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। चलिए देखिए, बेलन की हमें त्रिज्या दी हुई थी। त्रिज्या कैसे दी हुई थी? देखिए जब व्यास दिया है आधार का, जैसे कोई एक बेलन यहाँ पे देखिएगा, ये बेलन है, अब इसका आधार यही हुआ। अब आधार का अगर व्यास दिया है तो आपको पता है व्यास किसके बराबर होता है, व्यास बराबर क्या होता है, दो गुणे त्रिज्या होता है। अब त्रिज्या हमें निकालना हो तो त्रिज्या बराबर क्या हो जाएगा, व्यास बटे में दो हो जाएगा। व्यास बटे दो, तो हमारी त्रिज्या क्या आ जाएगी, आर बराबर आ जाएगी बीस बटे दो, मतलब दस सेंटीमीटर। त्रिज्या हमारी क्या आ जाएगी, दस सेंटीमीटर आ जाएगी त्रिज्या आर. तो जब हमारे पास त्रिज्या आर दस सेंटीमीटर आ गई है तो देखिएगा यहाँ पे त्रिज्या हमने निकाल लिया किससे, व्यास से। व्यास से हमने त्रिज्या दस सेंटीमीटर निकाल लिया। अब बेलन का वक्र पृष्ठ होता है टू पाई आर एच। कल मैंने आपको सारे के सारे फार्मूले बता दिए हैं। तो बेलन का जो वक्र पृष्ठ होता है टू पाई आर एच होता है। आर की वैल्यू हमें यहाँ पे दी गई है। वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल हमें एक हज़ार दिया गया था और two pi, two into pi का वैल्यू आपको पता है बाईस बटे सात हो जाता है। आर की वैल्यू दस हो गई तो हमें यहाँ से एच मिल जाएगा।
जब हमें हाइट मिल जाएगी, एच मिल जाएगा, तो हमें हमें एच क्या मिल जाएगा, देखिए टू पाई हो गया, टेन इंटू एच हो गया। जो भी वैल्यू यहाँ पे दी गई थी सारी की सारी वैल्यू हमने यहाँ पे रख दी। तो हमारे पास एच जो निकल के आएगा वो क्या आ जाएगा, पचास बटे में पाई। एच मतलब हाइट जो आई आपकी पचास बटे पाई आ गई। अब जब हमारे पास हाइट मिल चुकी है और आर हमें पहले ही मिल चुका था दस सेंटीमीटर, तो हमें जो है बेलन का आयतन ज्ञात करना है। बेलन का आयतन का जो फार्मूला होता है वो होता है आपका pi R square H. R की वैल्यू यहाँ पे दी है, एच की वैल्यू अभी यहाँ से निकाल लिया गया। अब हम यहाँ से सारी की सारी वैल्यू रख देंगे, तो पाई को ऐसे रख दिए, आर स्क्वायर है तो दस दिया था आर, तो आर का स्क्वायर मतलब दस का स्क्वायर। तो यहाँ पे pi into ten into ten हो गया क्योंकि आर का स्क्वायर था और एच की वैल्यू पचास बटे पाई रख दिया गया। अब यहाँ पाई से आपका पाई कट जाएगा और दस गुणे दस गुणे पचास करेंगे तो पाँच हज़ार आ जाएगा। अब आयतन है तो आयतन का आपको पता ही है मीटर क्यूब होता है या फिर सेंटीमीटर क्यूब होता है, मतलब क्या है, इकाई घन इकाई लिखेंगे। क्या लिखेंगे, घन इकाई, ठीक है। तो घन इकाई हम लिखेंगे मात्रक। तो हमारा बेलन का आयतन वी कितना आ गया, पाँच हज़ार सेंटीमीटर क्यूब, मतलब पाँच हज़ार घन सेंटीमीटर। तो यही आपका एकदम से करेक्ट आंसर हो जाएगा, पाँच हज़ार घन सेंटीमीटर। देखिए ऑप्शन कहाँ पे दिया गया है, तो ऑप्शन आपका दिया गया है बी वाला। तो बी वाला आंसर जो होगा आपका एकदम से राइट आंसर हो जाएगा, यही आपका एकदम से करेक्ट हो जाएगा। तो देखिए बहुत ही आसान सा था, इसमें आपको वक्र पृष्ठ और आयतन का फार्मूला, बेलन के आयतन और बेलन के वक्र पृष्ठ का फार्मूला याद होना चाहिए, तभी आपका ये क्वेश्चन सॉल्व हो पाएगा। तो उम्मीद करते हैं आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर और अगला प्रश्न देख लेते हैं। देखिएगा अगला जो क्वेश्चन है आपका बहुत ही आसान सा, बहुत ही छोटा सा, और ये क्वेश्चन पूछा भी जा चुका है Polytechnic एंट्रेंस एग्जाम 2010 में। Polytechnic एंट्रेंस एग्जाम 2010 में ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है। देखिएगा क्या है प्रश्न, अच्छे से देखिए। एक घन का आयतन दिया है, घन का आयतन दिया है, आपको पता है घन का आयतन क्या होता है, ए क्यूब होता है, और उसका संपूर्ण पृष्ठ हमें ज्ञात करना है। देखिए चार ऑप्शन दिए गए हैं, कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो देखिए घन की अगर भुजा हम मान लेते हैं ए दी गई है, अगर घन की भुजा ए है तो घन का आयतन आपको पता है क्या होता है, ए क्यूब होता है, और ए क्यूब बराबर हमें दिया गया है सत्ताईस, क्योंकि घन का आयतन अभी हमने आपको दिखाया क्वेश्चन में सत्ताईस दिया हुआ था, तो ए क्यूब बराबर जब हमारा सत्ताईस आ गया तो हमारा ए क्यूब बराबर तीन का क्यूब लिख सकते हैं, क्योंकि सत्ताईस को हम तीन का क्यूब लिख सकते हैं। तो इस प्रकार से हमें जो ए प्राप्त होगा वो हमें मिल जाएगा तीन सेंटीमीटर, ए की वैल्यू हमें मिल जाएगी तीन सेंटीमीटर। तो जब हमें ए की वैल्यू तीन सेंटीमीटर मिल चुकी है तो अब हम घन का संपूर्ण पृष्ठ ज्ञात कर लेंगे, क्योंकि घन का जो संपूर्ण पृष्ठ होता है वो होता है सिक्स ए स्क्वायर। क्या होता है, घन का संपूर्ण पृष्ठ का जो फार्मूला होता है होता है सिक्स ए स्क्वायर। अब जब सिक्स ए स्क्वायर हमें ज्ञात करना है तो यहाँ पर आपको ए की वैल्यू मिल गई है, ए की वैल्यू हमें क्या मिल गई है, तीन सेंटीमीटर, तो यहाँ पे तीन रख देंगे तो तीन त्रिका नौ हो जाएगा और छः का गुणा हो जाएगा जब नौ से तो चौवन हो जाएगा।
और संपूर्ण पृष्ठ है तो ये आपका होता है मीटर स्क्वायर या फिर सेंटीमीटर स्क्वायर, मतलब क्या होगा, वर्ग इकाई हो जाएगा। क्या हो जाएगा, वर्ग इकाई हो जाएगा इसका मात्रक। तो इसलिए आपका चौवन सेंटीमीटर स्क्वायर आपका आंसर हो जाएगा, एकदम से करेक्ट आंसर आपका चौवन सेंटीमीटर हो जाएगा, जो कि ऑप्शन कहाँ पे दिया है, बी वाला ऑप्शन आपका दिया है चौवन सेंटीमीटर स्क्वायर, और यही आपका एकदम से करेक्ट हो जाएगा। देखिए घन का आयतन दिया हुआ था, ए क्यूब आपका दिया हुआ था, और आपको यहाँ पे निकालना था सिक्स ए स्क्वायर। तो यहाँ से ए की वैल्यू निकाल करके हमने सिक्स ए स्क्वायर मतलब संपूर्ण पृष्ठ निकाल लिया। यही हमारा प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। उम्मीद करते हैं आपको एक प्रश्न समझ में आया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। देखिए, यदि एक घन की सभी बीमाएं सौ प्रतिशत बढ़ा दी जाएं, घन है तो घन में आपको पता ही है क्या होता है, ए होता है, खाली और खाली क्या होता है, ए, मतलब भुजाएं होती हैं। अब घन का संपूर्ण पृष्ठ निकालना है, संपूर्ण पृष्ठ आपको पता है क्या होता है, सिक्स ए स्क्वायर होता है। अब सभी बीमाएं बढ़ाई जा रही हैं तो मतलब अगर ए था तो ए को सौ परसेंट बढ़ाया गया, मतलब ए का सौ परसेंट मतलब ए जोड़ दिया गया, मतलब क्या हुआ हमारा टू ए हो जाएगा। इसका मतलब क्या हुआ, जो हमारी भुजा थी, भुजा हमारी क्या हो गई, टू ए हो गई। पहले हमारी भुजा ए थी, लेकिन जब सौ प्रतिशत बढ़ा दिया गया मतलब कि हमारा ए और बढ़ा दिया गया तो हमारा टू ए हो गया। जब भुजा हमारा टू ए हो गया तो हमारा जो वक, जो संपूर्ण पृष्ठ हो जाएगा, मान लेते हैं संपूर्ण पृष्ठ को पी से मान लेते हैं अगर, तो क्या हो जाएगा, two A square, two A का होल स्क्वायर हो जाएगा, इंटू में सिक्स हो जाएगा, क्योंकि सिक्स ए स्क्वायर होता है। अब ए की जगह पे हमारा भुजा क्या है, टू ए है, तो हमने टू ए रख दिया। तो यहाँ से आपका क्या हो जाएगा, सिक्स मतलब फोर हो जाएगा, फोर और इंटू में सिक्स ए स्क्वायर, मतलब चार गुना हो जा रहा है। क्या हो जा रहा है आपका, चार गुना आपका जो संपूर्ण पृष्ठ है वो बढ़ जाएगा। कितना, चार गुना बढ़ जाएगा। अब जब चार गुना बढ़ जाएगा तो देखिए इसका सॉल्व भी आपको दिया गया है, अच्छे से समझ लीजिए। चार गुना जब बढ़ जाएगा सेम उसी प्रकार से कि माना पहली जो बिना वृद्धि के जो आपका दिया गया है बीमा, वो क्या दिया गया है, ए, लेकिन जब सौ प्रतिशत वृद्धि कर दी जाएगी तो हमारा क्या हो जाएगा, टू ए हो जाएगा। अब बिना वृद्धि के आपका जो क्षेत्रफल, जो संपूर्ण पृष्ठ होगा सिक्स ए स्क्वायर हो जाएगा, फार्मूला आपको पता है। अब जब सौ प्रतिशत वृद्धि कर दी जाएगी तो हमारा क्या हो जाएगा, भुजा ए की जहाँ पे हम टू ए रख देंगे तो यहाँ से हमारे पास मिल जाएगा four into six A square. अब सिक्स ए स्क्वायर आपका क्या था, बिना वृद्धि किए हुए संपूर्ण पृष्ठ था, तो इसका मतलब क्या हुआ आपका चार गुना आपका बढ़ा दिया गया, चार गुना बढ़ जाएगा अगर हम सौ प्रतिशत बढ़ा दें बीमा को तब। तो इसलिए हमारा जो संपूर्ण पृष्ठ हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, चार गुना बढ़ाने पर चार सौ प्रतिशत तक बढ़ जाएगा। यही हमारा प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर दिया गया है डी।
ऑप्शन नंबर डी दिया गया है और यही आपका राइट आंसर हो जाएगा। उम्मीद करते हैं आपको ये भी प्रश्न समझ में आ गया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर और, जल्दी जल्दी से हम क्वेश्चंस को सॉल्व करते हुए चल रहे हैं। देखिए अगला प्रश्न आपका क्या है, Polytechnic एंट्रेंस एग्जाम 2010 में पूछा जा चुका है और ये आज का आपका होमवर्क का क्वेश्चन है। थोड़ा सा हार्ड भी लगेगा आपको, लेकिन बहुत ही आसान सा है। क्वेश्चन सॉल्व करिएगा, अगर नहीं सॉल्व होता है तो कल की वीडियो में इसे आपको क्वेश्चन को ये वाला क्वेश्चन सॉल्व कराया जाएगा। तो ये क्वेश्चन आप लोग सॉल्व करिएगा, देखते हैं कितने बच्चों का आंसर कमेंट में आता है, राइट आंसर कमेंट में आता है। देखिए इसमें मैदान का क्षेत्रफल ज्ञात करना है, रोलर का व्यास दिया है, रोलर की लंबाई दी गई है और कुछ चक्कर दिया गया है कि 1000 चक्कर लगा सकता है समतल पर। तो ये सारे क्वेश्चन आपके जो भी आपका ये क्वेश्चन बताया जा रहा है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप लोग नोट भी कर लीजिएगा कॉपी में अगर चाहें तो। इस क्वेश्चन का आप लोग हमें आंसर कमेंट में बताइएगा। चलिए हम अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, जो आपका अगला प्रश्न है Polytechnic एंट्रेंस एग्जाम 2013 में पूछा जा चुका है। देखिए क्वेश्चन क्या है, एक वृत्ताकार पाइप है जिसका आंतरिक व्यास दिया है सात सेंटीमीटर, पानी बाहर पंप किया जाता है। यदि पानी का बहाव बहत्तर सेंटीमीटर प्रति सेकंड है तो एक घंटे में बाहर पंप किए पानी का आयतन लीटर में कितना हो जाएगा। तो हमें ये ज्ञात करना है कि पानी का आयतन कितना हो जाएगा, जो कि बाहर पंप किया जा रहा है पानी, उसका आयतन हमें ज्ञात करना है। 2013 में पूछा भी जा चुका है प्रश्न। देखिए पानी का आंतरिक जो व्यास दिया गया था सात सेंटीमीटर दिया गया था, तो जब व्यास सात सेंटीमीटर है तो हम त्रिज्या निकाल लेते हैं, क्या हो जाएगा, सात बटे दो हो जाएगा। मतलब जो हमारा आंतरिक त्रिज्या निकल के आई पाइप का आंतरिक त्रिज्या, वो हमारे पास आ गई है सात बटे दो सेंटीमीटर। अब एक घंटे में पंप किया गया पानी का आयतन क्या हो जाएगा वो हमें ज्ञात करना है। तो आपको पता है आयतन क्या होता है बेलन का, तो बेलन का आयतन आपको पता है, उसी फार्मूले से हम लगा देते हैं। देखिए यहाँ से हो जाएगा आपका पाई आर स्क्वायर एच होता था, तो हमारे पास यहाँ पे एच की जगह पे क्या है, एक घंटे में पानी का बहाव, मतलब कितना पानी बह रहा है वो हमारा यहाँ पे एच की जगह पे रखा जाएगा। तो यहाँ पे एक घंटे में पानी के बहाव, पानी का आयतन क्या हो जाएगा, पाई आर स्क्वायर और इंटू में हो जाएगा एक घंटे में पानी का बहाव। अब एक घंटे में पानी का बहाव देखेंगे तो आर की वैल्यू सात बटे दो निकाल लिया है, तो पाई का मान बाईस बटे सात और यहाँ पे आपका सात बटे दो का होल स्क्वायर, क्योंकि आर स्क्वायर था। अब एक घंटे में पानी का बहाव क्या होगा, तो आपको यहाँ पे मिल गया है, देखिए यहाँ पे दिया है बहत्तर सेंटीमीटर प्रति सेकंड था। अब प्रति सेकंड था तो हमें घंटे में निकालना है, तो हमारा घंटे में जब निकालेंगे तो हमारा क्या हो जाएगा, बहत्तर गुणे सात, साठ गुणे साठ हो जाएगा। अब यहाँ से देखिए एक सात से आपका एक सात कट जाएगा, दो से काटेंगे तो ग्यारह हो जाएगा, मतलब क्या है ग्यारह गुणे सात और गुणे में आपका बहत्तर गुणे साठ गुणे साठ हो जाएगा, मतलब इतना टोटल आपका आ जाएगा। अब जब इसका आप लोग मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको जो वैल्यू मिल, मिलेगी वो आ जाएगी इतना। अब टोटल जब आप इसे घन सेंटीमीटर को लीटर में बदलेंगे तो लीटर में आपकी वैल्यू आ जाएगी निन्यानबे सौ उन्यासी दशमलव दो लीटर। यही आपका राइट आंसर हो जाएगा। आयतन आपको निकालना था तो ये आयतन आपका हो जाएगा जो कि एक घंटे में पंप किया गया था, वो आयतन आपको निकल के आ गया कितना, निन्यानबे सौ उन्यासी दशमलव दो लीटर आंसर हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं आपको आंसर पता चल गया होगा और अच्छे से आप समझ भी गए होंगे। अगर आपको कुछ प्रॉब्लम हो रही है तो आप लोग एक बार फिर से वीडियो को चला करके देख लीजिएगा, आशा करते हैं आपको समझ में आ ही जाएगा। देखिए ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं और अगला प्रश्न भी जल्दी जल्दी से कर लिया जाए। देखिएगा अगला प्रश्न आपका है, एक घन का विकर्ण दिया हुआ है तो घन का संपूर्ण पृष्ठ क्या होगा। घन का विकर्ण दिया है आपको। अब बता दें हम एक बार फिर से विकर्ण क्या होता है। विकर्ण आप लोगों को जानते ही हैं, विकर्ण वो होता है जो मैक्सिमम लंबाई को व्यक्त करता है कि मतलब कितने मैक्सिमम लंबाई तक हम किसी छड़ को या किसी भी वस्तु को उस घन में रख सकते हैं। विकर्ण आपका क्या होता है, ये जो तिरछा तिरछा मिला रहता है, जो कोने से कोना मिले रहेगा, यही हमारा विकर्ण हो जाएगा। अब इससे ज़्यादा लंबाई की वस्तु आप लोग इस घन के अंदर नहीं रख पाएंगे। जितना ज़्यादा विकर्ण होगा उतना ही बड़ा लंबाई का वस्तु हम उसमें रख सकते हैं, जैसा कि कल की वीडियो में आपको एकदम बढ़िया से बताया गया था। तो कल की वीडियो अगर आपने नहीं देखी तो जाकर के ज़रूर देख लीजिएगा। प्लेलिस्ट भी आपको पूरे के पूरे चैप्टर वाइज जो भी सिलेबस कंप्लीट कराया गया है, पूरा पूरा चैप्टर वाइज आपका प्लेलिस्ट भी मिल जाएगा, वो भी आप देख सकते हैं अगर नहीं देखे हैं तो। तो चलिए देखिए हम क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए घन का विकर्ण दिया है और घन का संपूर्ण पृष्ठ आपको ज्ञात करना है। तो घन का जब हमें विकर्ण दिया है, संपूर्ण पृष्ठ ज्ञात करना है, तो हम कैसे करेंगे। देखिए चार ऑप्शन दिए गए हैं, चारों में से कौन सा सही होगा ये देखते हैं। अब हम घन की भुजा निकाल लेंगे। जो घन की भुजा हमारी क्या होती है, घन की जो भुजा हो जाएगी आपकी क्या हो जाएगी, घन के विकर्ण के फार्मूले से निकाल लेंगे। तो घन का विकर्ण का जो फार्मूला होता है आप लोगों को पता होगा, विकर्ण जो होता है घन का, आप लोग समझ जाइएगा ये घन का विकर्ण है, ठीक है। घन का जो विकर्ण होता है वो क्या होता है, सिक्स रूट ए होता है। सॉरी देखिएगा क्या होता है आपका घन का जो विकर्ण होता है वो आपका हो जाता है, ध्यान दीजिएगा यहाँ पे रूट थ्री ए होता है, सिक्स रूट थ्री नहीं होता है। यहाँ पे हो जाएगा आपका जो घन का विकर्ण हो जाएगा, यहाँ पे घन का विकर्ण क्या हो जाएगा, रूट थ्री ए। कल ही ये फार्मूला आपको बताया गया था, रूट थ्री ए। अब देखिए हमें निकालना क्या है, घन की भुजा निकालना है, क्योंकि हमें घन का वक्र पृष्ठ निकालना है। वक्र पृष्ठ आपको पता है क्या होता है, सिक्स ए स्क्वायर होता है। अब सिक्स ए स्क्वायर हमें ज्ञात करना है, इसके लिए हमें ए की ज़रूरत होगी। अब हम घन के विकर्ण में हमें यहाँ पे ए मिल रहा है तो हम इस ए को रोक लेते हैं। घन का विकर्ण आपको दिया गया था सिक्स रूट थ्री, तो घन की भुजा आपकी ए हो जाएगी और ये रूट थ्री में गुणा हो जाएगा। ए को हम रोके रहेंगे और आपका जो सिक्स रूट थ्री है ऊपर रह जाएगा, नीचे आपका रूट थ्री हो जाएगा, कट जाएगा, ए की वैल्यू आपकी आ जाएगी सिक्स।
तो जब हमारे पास भुजा आ गई है सिक्स तो हमें वक्र पृष्ठ ज्ञात करना है और घन का वक्र पृष्ठ आपको पता है क्या होता है, सिक्स ए स्क्वायर होता है। ए की वैल्यू हमें मिल चुकी है सिक्स, तो हमारा हो जाएगा सिक्स इंटू सिक्स का स्क्वायर, तो टोटल हो गया आपका सिक्स का क्यूब और सिक्स का क्यूब आपका हो जाता है टू सिक्सटीन, मतलब दो सौ सोलह, दो सौ सोलह सेंटीमीटर हो जाएगा आपका घन का वक्र पृष्ठ। घन का वक्र पृष्ठ आपका हो जाएगा 216 सेंटीमीटर। तो ये आपका आंसर हो जाएगा घन के वक्र पृष्ठ का। तो उम्मीद करते हैं आपको ये भी प्रश्न समझ में आया होगा। देखिए ऑप्शन कहाँ पे दिया है, ऑप्शन दिया है आपका यहाँ पे ए वाला ऑप्शन, और यही आपका एकदम से करेक्ट हो जाएगा 216, 216 आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो देखिएगा ये सारे क्वेश्चन जो भी आपके कराए गए हैं बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण थे और सारे के सारे क्वेश्चन आपको समझ में आ गए होंगे। अगर आपको समझ में आए हैं तो आप लोग कमेंट में बताइएगा कि आपको वीडियो कैसी लगी और इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों के पास में वीडियो को शेयर कर दीजिए तथा वीडियो को लाइक अवश्य करिएगा। तो एक बार फिर से आपकी क्लासेस डेली रेगुलर अटेंड करना आप शुरू कर दीजिए, क्योंकि स्टार्ट कर दी गई हैं। डेली की क्लासेज आपको मिल जाया करेंगी टाइम टू टाइम। तो आप लोग थोड़ा सा टाइम निकाल करके वीडियो देख लिया कीजिए, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है और एग्ज़ाम भी आपके नज़दीक आ रहे हैं। तो वीडियो को आपको पूरा पूरा देखना है, क्योंकि क्वेश्चन भी आपके बहुत ही मज़ेदार मज़ेदार क्वेश्चन आपके कराए जा रहे हैं, जिससे आप लोगों को आसानी से सारा का सारा क्वेश्चन अटेंड कर पाएँ। तो चलिए दोस्तों, उम्मीद करते हैं आपको वीडियो के जो है अच्छी लगी होगी और सारे के सारे प्रश्न आपको समझ में आए होंगे। जो भी आपको क्वेश्चन अभी होमवर्क में दिया गया है इसका आंसर आप हमें कमेंट में अवश्य बताइएगा। तो देखते हैं कितने बच्चों का आंसर कमेंट में आता है। तो तब तक के लिए वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद और अपने सभी दोस्तों के पास में वीडियो को शेयर अवश्य कर दीजिएगा। तो फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।